Hi everyone, मैं आपका दोस्स, आहिर स्वागत करता हूँ हमने चनल पे बई, अब Samsung का एक new phone आ रहा है, जो काफी लोग भी मुझे पूछ रहे थे हमें यह लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, क्योंकि यह phone है एक non-Chinese phone और हम आज कल चला रहे हैं एक मोहीम bycott Chinese phone तो भई देखते हैं इस phone में क्या खास है, 30 जुलाई को यह इंडिया में launch होगा और यह under 20,000 होगा, तो फुछ specs के साफ से मुझे बढ़िया भी लग रहा है, बाकी depend करता है इसका price, क्या price पे launch करते हैं और कैसा phone होगा, तो इस phone का नाम है Samsung M31S, M31 पहले भी आ चुका है, मगर M31S, कुछ new changes के साथ, कुछ new specs के साथ, जो मुझे भी थोड़ा attract कर रही है, अगर आप इसका एक पहलू छोड़ दें, वो पहलू में आपको आगे ज़रूर पता हूँगा, phone की बात कर लेते हैं, phone देखने में काफी बढ़िया लग रहा है, मैं सबसे 6.6 inch तक हो सकता है, औ और single punch hole के साथ आएगा, single punch hole काफी बढ़िया लगती है, especially notch से चुटकारा मिल चुका है, और super AMOLED Samsung की काफी बढ़िया display quality होती है, आप Samsung कोई भी phone ले लो, 15-20,000 के बीच में, उसमें अगर आप display quality compare करोगे, realme, xiaomi, vivo, oppo, तो इनकी काफी जादा अच्छी होती है, जो मैं इस display और battery काफी कमाल की होती है, मगर इस phone में आपको in display fingerprint sensor नहीं मिलेगा, ये बड़ा change है, मुझे नहीं समझाया, AMOLED पैनल दे रहें, तब भी इसमें आपको मिलेगा side mounted fingerprint sensor, वैसे में को बिलकुल भी नहीं पसंद, में बस Redmi K30 है, जो इंडिया में POCO X2 बनके आया था, उसमें side mounted fingerprint sensor है, तो मैं prefer करता हूँ face unlock, मगर मुझे इतना पसंद नहीं आता, मगर आज कल जो mid range phone है, 10 से 20,000 में, उसमें mostly side mounted fingerprint sensor आ रहे है, अब Realme 6 ले लो, Redmi Note 9 Pro Series ले लो, फिर आप POCO M2 Pro ले लो, mostly side mounted fingerprint sensor आ रहे है, तो most probably आप लोगों को इसकी आज़त हो चुकी होगी, पर ये मुझ लेगा, साथ में इसमें मिलता है 1080p 2400 का screen resolution और 20 by 9 का expect ratio है, थोड़ा लंबा phone होगा, आज कल वैसे ये expect ratio चल रहा है, Android 10 के साथ ये phone आएगा, जो काफी बढ़ी है, latest Android version है, and 1 UI 2.0 का support मिलेगा, Samsung की UI भी काफी जाधा बढ़ी होती है, जो लोग use करते हैं, उनको पसंद जरू 10NM का chipset है, और 2020 में भी अभी हर phone में टेपी जा रहे हैं, टेपी जा रहे हैं, टेपी जा रहे हैं, मतब Snapdragon 720 लेलो, Snapdragon 730 लेलो, MediaTek का processor लेलो, G90T वाला ही लेलो, या आप बहुत अच्छे-चे डमेंस्टी वाले प्रोसेसर आगे हैं, आप वो क्यों ने यूज कर रहे हैं, ठीक है, यह इनका homemade घर की खेती है, इसलिए बना-बना के चेपी जा रहे हैं, मगर यह सबसे बड़ा drawback है, अगर आप gamers हो, उनके लिए, अगर आप regular user हो, तो मैं कहूँगा फिर ठीक है, आप चला सकते हो इसको एक-दो साल easily, मगर अगर आप PUBG खेलते हो, या heavy games खेलने के श मेरा heavy use हो जाता है फोन में, तो करके यह problem हाती है, मगर अगर आप gamers नहीं हो, बहुत rare game खेलते हो, तो मैं कहूँगा आप यह फोन चुन सकते हो, क्योंकि काफी लोग कहते हैं, हमने तो Samsung लेना है, जो मरची हो जाए, उसके बाद बात कीज़ाएं, इसकी RAM, 6GB RAM और 8GB RAM आपक आपको micro SD card का support नहीं मिलेगा, तो मैं कहूँगा अगर आप लेना चाहते हो, तो 128GB वाला ही variant लेना, camera की बात कीज़े, तो quad camera मिलेगा, similar look है, जैसे आप देख सकते हैं, बस M31 में, rear में, आपको fingerprint sensor था, इसमें नहीं मिल रहा, जो मिलेगा 64 megapixel camera, Samsung वाला ही मिलेगा, क्योंकि अपने घर की खेती ही चलानी है, मगर 64 megapixel का not bad अच्छा है, प्लस 12 megapixel का ultrawide, 5 megapixel का macro और 5 megapixel depth sensor, Samsung की फोन में ये अच्छा है, दो-दो megapixel के camera नहीं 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 चेप देते हैं, जो बहुसली companies देते हैं, जो यही मुझे बढ़ी है, camera इसका मेरे साब से काफी अच्छा होगा और आप काफी अच्छी फोटोस ले सकते हैं, मेरा भी मन है इस फोन का रिव्यू करने का, वैसे मैंने mostly Samsung के फोन के रिव्यू नहीं किये, mostly Chinese फोन के किये हैं, तो बही अब मुझे boycott मत कर देना, क्योंकि मैं रहता था चाइना में और वहाँ पर Samsung के फोन इतने नहीं चलते और आपने पैसों से खरीदने पड़ते हैं, रिव्यू यूनर्स तो नहीं आते हैं मारे पास, तो करके मैं avoid करता था, front camera भी काफी अच्छा है, 32 MP का, जो मेरे साब से काफी बढ़िया होगा, और selfie लेने के लिए काफी जादा आपको अच्छी फोटोस ला सकता है, इसमें आपको 3.5 mm audio jack मिलेगा, जो मेरे साब से बहुत ही बढ़िया बात है, मुझे नहीं पसंद में कुछ होता है, इसमें 3.5 mm audio jack हो, यूदि भी हर बंदा TWS नहीं ले सकता, और हम headphone jack यूज़ करते हैं, तो मेरे साब से बढ़िया उप्छले, सबसे बढ़िया अलग से एक और च चलती है, आपका अगर एक दिन निकालते हैं, और अगर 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 गेमिंग नहीं करते हैं, तो इसली निकाल देगी, तो मेरे साब से बढ़िया है, साथ में से फास चार्जिंग मिलेगी 25W की, मुस्टली लास्ट सेम्संस के मिड रेंज फोन में 15W की अपने की आ रही है, तो मेरे साब से थोड़ी तेज होगी, तो मेरे साब से इसका प्राइस 15,999 हो सकता है, मतब 16,000 के पास जो बेसिक वेरेंट होगा, 6GB, 128 या 64GB जो भी लाते हैं, और जो हाईर वेरेंट होगा, उसको जा सकता है, यह 18,000 तर, बाकी देखते हैं, परसो यह आ जाएगा, मतब 30 तारीकों किस प्राइस पर लाउंच करते हैं, कब लाउंच, किस प्राइस पर लाउंच करते हैं, वो मैटर करते हैं, अगर यह 19,000 में निकालती है, तो मैं कहूंगा वही, सामसम ने सस्ते एंड किये हुएं, अगर यह 15, 16, 15,000 में निकालता है, तो फोन, not a bad option, अगर आप गेमर नहीं हो, अगर आप गेमर हो, तो मैं आपको यह फोन रिकमेंट नहीं करूँगा, नहीं हो, तो जरूर लीजिए, आपका अच्छा खासा फोन चल जाएगा, उपर से non-Chinese फोन, भाई, हमने बाइकाट करना है, तो यह आप इसली लेके सब यूटुबर्स को कमेंट कर सकते हो, भाई, जो करना है, तो यह एक best option आपको मिल सकती है, तो भाई, आज की वीडियो में बस इतना ही बड़िया लगे, तो एक like जरू करते ना, new है चैनल पे तो subscribe करे ना, मिलते हैं की वीडियो में चल दी, जायन वंद मत्रों